हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं Sujata Kumari, standard five, subject Hindi grammar है, चैप्टर फर्स्ट है और टॉपिक भाषा है। पिछले वीडियो में भी मैं भाषा लिपि के बारे में बताई थी। भाषा जो हम लोग एक दूसरे को अपने विचार और भाव को प्रकट करते हैं तो हम लोग उसे भाषा कहते हैं। भाषा में मैं लिपि पढ़ाई थी, जो लिपि भाषा में मैं लिपि के बारे में बताई थी। लिपि हम लोगों का भारतीय भाषा का जो लिपि था वो मैं बताई थी। कुछ विदेशी भाषाओं की लिपि रह चुका था जो मैं आज आप लोगों को बताऊंगी। विदेशी भाषाओं की लिपि, पहले लिपि के बारे में हम लोग फिर से रिपीट कर लेते हैं कि लिपि क्या है। लिपि भाषा को लिखने के लिए कुछ चिन्ह निर्धारित किए गए और वही निर्धारित किए गए चिन्ह लिपि कहलाते हैं। हम लोगों का जो भाषा है उसको कुछ चिन्ह निर्धारित किया गया था बच्चों, और वही चिन्ह लिपि कहलाने लगा। भारतीय भाषा का लिपि हम पिछले वीडियो में आप लोगों को बता चुकी हूँ कि हम हमारे राज्य में बहुत सी भाषाएं हैं, अलग-अलग भाषाएं हैं जिसके अलग-अलग कुछ चिन्ह दिया गया, जिसका लिपि मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ। और कुछ विदेशी भाषाओं की लिपि रह चुका था जो अभी मैं आप लोगों को बता रही हूँ। कुछ विदेशी भाषाओं की लिपि इस प्रकार है जो अभी आप लोग ध्यान से सुनिए और इसको अपने कॉपी में लिख लीजिए। विदेशी भाषाएं जो इंग्लैंड की भाषा अंग्रेजी है, इंग्लैंड में अंग्रेजी भाषा बोली जाती है या रोमन लिपि में लिखी जाती है। अंग्रेजी भाषा की लिपि कौन सी है? रोमन लिपि है। आगे जर्मनी की भाषा जर्मन है और जर्मन भाषा रोमन में लिखी जाती है। जर्मनी की भाषा क्या है? जर्मन है और जर्मन भाषा की लिपि रोमन लिपि में लिखी जाती है। फ्रांस में फ्रांसीसी भाषा बोली जाती है और फ्रांसीसी भाषा भी रोमन लिपि में लिखी जाती है। फ्रांस में फ्रांसीसी भाषा है और इसकी भी लिपि रोमन लिपि है।
इटली की भाषा इतालवी है। इटली की भाषा इतालवी है और इतालवी भाषा रोमन में लिखी जाती है। ये सब हमारे देश की भाषा नहीं है, ये सब विदेशी भाषा है। और वही मैं बता रही हूँ आप लोगों को कि इतालवी भाषा की लिपि क्या है, रोमन लिपि है। अरब की भाषा अरबी है और इसकी लिपि क्या है, अरबी भाषा की लिपि अरबी ही है, इसकी भी लिपि अरबी है। चीन में मंदारिन भाषा बोली जाती है। यह भाषा काजी लिपि में लिखी जाती है। चीन में मंदारिन भाषा है और इसकी लिपि क्या है बच्चों, काजी लिपि में है। इसकी भाषा काजी लिपि में लिखी जाती है। नेपाल की भाषा देवनागरी है। नेपाल में नेपाली बोली जाती है, इनकी भाषा नेपाली है और नेपाली भाषा की लिपि देवनागरी है। अफगानिस्तान में फारसी भाषा बोली जाती है और फारसी भाषा की लिपि क्या है, फारसी ही है। फारसी भाषा की लिपि फारसी है। पाकिस्तान की भाषा उर्दू है और उर्दू की लिपि क्या है, फारसी है। उर्दू की लिपि फारसी है। यहाँ हम लोग लिपि को अच्छे से याद रखेंगे और अच्छे से इसको कॉपी में लिख लेंगे। लिपि हमेशा पूछते रहता है, लिपि के बारे में हम लोगों को जानकारी भी रखना जरूरी है। इसीलिए मैं अभी लिपि आप लोगों को बताई हूँ। अपने भारत के अलग-अलग राज्यों की अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग भाषाएं बोली जाती है, जिसका लिपि हम बता चुके। अभी विदेशी भाषाओं की लिपि मैं बताई हूँ, ये हो गया। अब हम लोग व्याकरण के बारे में चर्चा करेंगे। बच्चों, व्याकरण क्या है, उससे हमें क्या जानकारी मिलती है, उससे हम क्या सीखते हैं, उससे क्या फायदे हैं, ये सब व्याकरण से हम लोग जानेंगे, व्याकरण के माध्यम से जानेंगे। यहाँ कुछ समझने के लिए जानने योग्य बातें मैं लिख दी हूँ, जो आप लोगों को ये समझना है। यहाँ पे मैं लिखी हूँ, आपने जाना बच्चों की भाषा का प्रयोग विचारों का आदान प्रदान करने के लिए होता है। भाषा के बारे में भी मैं बताई हूँ कि विचारों के आदान प्रदान के लिए भाषा का प्रयोग होता है। एक दूसरे के बारे में हम लोग समझते हैं, अपने विचारों को एक दूसरे को बताते हैं, अपने भाव को एक दूसरे को बताते हैं और एक दूसरे के बारे में हम लोग जानते हैं। इसके लिए हम वर्णों, शब्दों और वाक्यों की सहायता लेते हैं। इन वर्णों, शब्दों और वाक्यों का शुद्ध शुद्ध प्रयोग करने के लिए कुछ नियम बने हैं। इन नियमों का ज्ञान हमें व्याकरण से मिलता है। व्याकरण से क्या होता है, इसको मैं अभी बताई हूँ कि शुद्ध शुद्ध व्याकरण के माध्यम से हम लोग शुद्ध शुद्ध लिखना, बोलना, पढ़ना, ये सब व्याकरण के माध्यम से होता है। जब तक हम लोगों को व्याकरण का सही ज्ञान नहीं होगा, व्याकरण के बारे में समझेंगे नहीं, तब तक हम लोग नहीं भाषा नहीं समझ सकते हैं, लिख नहीं सकते हैं, शुद्ध शुद्ध बोल नहीं सकते हैं। ये व्याकरण के माध्यम से ही हम लोगों को ये सब बताता है। अब व्याकरण क्या है, इनकी परिभाषा यहाँ पे है। आप लोग इसको अपने कॉपी में लिख लीजिए और इसको याद भी कीजिएगा। व्याकरण व्याकरण वह साधन है जो भाषा के वर्णों, शब्दों और वाक्यों का शुद्ध शुद्ध प्रयोग करना सिखाता है। व्याकरण, अभी मैं यही चर्चा की हूँ कि व्याकरण क्या करता है। व्याकरण वह साधन है जो भाषा के वर्णों, शब्दों और वाक्यों का शुद्ध शुद्ध प्रयोग करना सिखाता है। अब व्याकरण के अंग, व्याकरण के कितने अंग होते हैं, व्याकरण कितने प्रकार के होते हैं, अब इसके बारे में हम लोग जानेंगे बच्चों और इसके बारे में समझेंगे कि व्याकरण कितने प्रकार के होते हैं। यहाँ व्याकरण के चार अंग होते हैं। व्याकरण चार प्रकार के होते हैं। पहला है वर्ण विचार, दूसरा है शब्द विचार, तीसरा है पद विचार, चौथा है वाक्य विचार। यहाँ व्याकरण के चार अंग हैं, जो चारों का नाम है। यहाँ पे चारों का नाम मैं बताई हूँ, इसको आप ध्यान में रखिएगा। अब आइए, पहला है वर्ण विचार। किसे कहते हैं? वर्ण विचार भाषा की सबसे छोटी इकाई अक्षर अथवा वर्ण है। इस भाग में वर्णों के प्रकार, भेद, उच्चारण और उनके प्रयोग के बारे में अध्ययन किया जाता है। वर्ण विचार भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। वर्ण विचार जो इस भाग में क्या हम लोग सीखते हैं, वर्णों के प्रकार, भेद, उच्चारण और उसके प्रयोग के बारे में अध्ययन किया जाता है। वर्ण विचार में हम लोग यही सीखते हैं। दूसरा है शब्द विचार। शब्द विचार वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं।
इस भाग में शब्दों की उत्पत्ति, बनावट और भेदों के विषय में अध्ययन किया जाता है। शब्द विचार हम लोग कहते हैं कि वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं, शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं, कितने वर्ण मिलने से शब्द बनते हैं, शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं और वाक्यों के मेल से हम लोग भाषा सीखते हैं। वाक्यों के मेल से हम लोग भाषा का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे है कि वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं। इस भाग में शब्दों की उत्पत्ति, बनावट और भेदों के विषय में हम लोग अध्ययन करते हैं। शब्द विचार में अब तीसरा है पद विचार। पद विचार यहाँ पद विचार है, इसमें संज्ञा, सर्वनाम आदि का वाक्य में स्वरूप एवं प्रयोग के आधार पर अध्ययन किया जाता है। पद विचार में इसमें हम लोग क्या क्या पढ़ते हैं? पद विचार में संज्ञा, सर्वनाम आदि का वाक्य में स्वरूप एवं प्रयोग के आधार पर अध्ययन किया जाता है। पद विचार में हम लोग आज यहाँ तक रहने देते हैं। वाक्य विचार चौथा है बच्चों, वाक्य विचार। वाक्य विचार है सार्थक शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं। शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं। इस भाग में वाक्यों के भेदों, उनकी रचना एवं विराम चिन्ह आदि के विषय में अध्ययन किया जाता है। वाक्य विचार में क्या अध्ययन किया जाता है? तो वाक्यों के भेदों, उनकी रचना एवं विराम चिन्ह आदि के नियम में अध्ययन किया जाता है वाक्य विचार में। ठीक है, आज इतना ही। अगले वीडियो में मैं इसका क्वेश्चन आंसर बताऊंगी। इनके चारों अंगों का नाम और चारों भेदों का नाम आप लोग याद रखिएगा। ठीक है बच्चों, thank you. अगले वीडियो में मैं फिर मिलती हूँ आप लोगों से क्वेश्चन आंसर के साथ।